31 मार्स तक पैन को अधार के साथ लिंक करें की नहीं, अगर नहीं करते हैं, तो क्या अरजाना भुगतना पड़ सकता है? सुप्रभाद दोस्तों, आप सभी का SK Health and Weight में स्वागत है, दोस्तों, पैन कार्ड जो है, अधार कार्ड के साथ लिंक करें की नहीं करें, और कब तक चड़ना है, क्या उसका हरजाना है, और कितनी पीस अपने को फाइन के रूप में देनी पड़ रही है, और आगे क्या देन नहीं करते हैं, तो उसमें क्या-क्या चीज अपनी बन हो जानी है, और अपने काहता रेस्टिक्शन में आ जाएंगे, तिलहाल गवर्मेंट ने अपने को वित फाइन लिंक करने का ओप्षन दिया है, वो है अज़ार रुपया फाइन, हलंकि बहुत ज्यादा है, और बैसे इंडिया में क्या है, जब तक फाइन नहीं लगता है, लोग कारे करते नहीं है, जो जब तक डेट भी नहीं आती है, तब तक आपी लांस मुमेंट तक ही वेट करता रहता है, इस चीज को आप देखिए पहले ये कारे जो है फ्री में हो रहा था, उसके बारने सबसे पहला जो चीज है, वो आप कोई भी नया bank account नहीं खोल पाएंगे, अगर पुराना account है, तो ये भी आजकल bank लोग हर बारा मेना में ही KYC करनी परती है, अगर आपका bank अधार के साथ लिंक नहीं रहेगा, तो वो अकाउंट जिस्टिंग है, वो भी इन अपरेटी हो ज अगर bank अधार के साथ लिंक में नहीं है, इसलिए अगर ट्रेडिंग करनी है, तो वो भी आप करके रखिए, small properties की अलग बात है, वैसे तो 50 जार के निशे कुछ आना नहीं है, वेकि वोई भी आप property transaction करने जाएंगे, तो उसमें भी आजकल bank card जनूरी है, और वो भी आधार link, आप खाली demand account का मतलब यह मत समझेगा, अगर mutual fund में भी investment करने जाएंगे, तो वहाँ भी KYC जरूरी है, अगर आपका वहाँ पर भी अगर पैन आधार link नहीं है, तो आपकी KYC नहीं बनेगी, तो आप mutual fund में भी invest नहीं कर पाएंगे, सोटी मोटी जोलेरी की अलत बात है, 50,000 आप फिर भी साइज कैस में purchase कर पाते हैं, जहां की आपको pen card की जरूरत नहीं है, जहां आप 50,000 से उपर जहें, या कोई भी amount की आजकल मामूली बात है, तो आप 10 ग्राम का, तो आप 10 ग्राम का चीज भी और उसके साथ में, और 20 making ह और वो सब लेके जब लेने चाते हैं, उसके अंदर भी जो है, आपको pen card compulsory है, नहीं तो आपको जोलेरी भी नहीं खरीपाएंगे, और एक महत्वा कुल्टी, दोस्तों, आप अगर विदेश जेना चाहते हैं, तो उसके अंदर visa भी नहीं मिलेगा, जो कि visa के लिए भी दतना पड़ेगा, वो है, कि आपका कोई भी income tax return आप नहीं भर पाएंगे, और अपना जो भी पुरानी भी अगर कोई proceeding चल नहीं हो, तो वो भी बही जुग जाएगी, आपका कोई भी ITR refund अगर बाती है, तो वो भी process नहीं होगा, जो कि आपका pen अधार linked नहीं रहेगा, त next, जो है, वो TDS ज्यादा कटने लग जाएगा, जब भी investment करने जाएगे, समझेगे, अभी TDS 10% की rate से कटता है, तो आपका अब आगे से TDS 20% की साब से कटेगा, कोई भी पुरानी return अगर defective हो गई है, तो आपने उसको जैसे revise करते हैं, अगर वापी से return submit करते हैं, तो वो भी नहीं कर पाएंगे, वो सकता है, गोर्मेंट इसकी date बढ़ा भी दे, लेकिन वो सकता है कि अभी जो 1000 रुपया fine ले रहा है, उसकी जगह 5000 रुपया fine भी कर सकती है, इसका risk अपने को नहीं लेना चाहिए, बेटर है कि अभी कर ले उसको linked, अब आपको उसका रस्ता बता आता हूं, income tax का जो site है, उसके उपर जाना है, अपने को उसके अंदर देख लेना है, कि अपना अभी pen linked का अधार का क्या status है, वो income tax का site में सामने में दिख रहा है, अपना description बोट में उसकी link भी दे रहा हूं, आराम के उसको देखिए, पिर अपना pen number और अधार नमबर डा पोलम है, उसके अंदर जाके अपने देख सकते हैं, और उसके द्वारा link अभी तुरत कर सकते हैं, आपका दोज सुभास जैन सतत्रत प्रियक्व में लगा हुआ है, कि आपको नहीं नहीं जानकारी आपको दे, वीडियो जरूर आपको पसंद आया होगा, तो लाइक बनता है, और जब लाइक बनता है, तो इसको जरूर शेयर करना चाहिए, जैसे आप में ले रहे हैं, और उको भी दिलाइए, अगर आपने अभी तर सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजिएगा, जिससे आपको हज नोटिफिकेशन मिल जाएगा, अ अपना नया पैनकाड इस्यू होता ही नहीं है, अब समसे बड़ी भूत्ते की बात यह है, कि ऐसा गुवर्मेंट क्यों कर रही है, कि इसका जरूरी बना रही है, दोस्तों, आपने देखा होगा, बहुत आपने बचाने के लिए, या जलत कार्य करने के लिए, बहुत जरू पांतर भी पैनकाड इस्यू करा रखे हैं, क्योंकि अर्के अंदर वोलोग टेक पाइलिंग का मेनिफीट ले रहे हैं, क्यों कि आपका पैनकाड के अंदर कोई भी बाइबेट्रिक सिस्टम ही नहीं है, इसके कोई भी आदमी पहले इस्यू करा लेता था, वो सारे अब खत दो आदार इस्यू नहीं करा सकता है, एक आत्मी का, इसलिए उसके इतने भी लूपोल्स हैं, उन सब को खतम करने के लिए, जो लोग टेक्स एविजन करते हैं, उन सब को पकड़ने का ये सबसे पढ़िया माध्याम है, अगर आप लोग चाहते हैं कि कोई भी परिशानी अ अबर प्रोशेट नहीं है, आपका 2-3 मिट के अपना अधार लिंक्ट हो जाता है पेन के साथ में, जो कि आज का साइट भी बहुत खास और स्मूत करें करती है, ये देन है, आज के दिन अपने जो आईटी की दोस्तों, अगर सांती का जीवन जीना है, तो अपने इस तरह क जो भी छोटी मोटी बाते हैं, उन सब को बिना समय गवाएं, उन सब को दर लेने में ही बलाई है, यो कि अब ये जो टीम चल रही है मोधी जी की, वो एक गम करक्षन प्री इंडिया बनाने में लगे हुए हैं, यो कि अपने तो क्या है कि पहले भारत वासी हैं, नहीं न क कुछ न कुछ 19-20 करने का देता ही था, क्योंकि वो अपने बलड में आ चुका था, अब उसका का क्लीनिंग प्रोसेस चल रहा है, अपने मोटा मोटी क्लीन बो चुके हैं, सब कोई विधेसों को अच्छा मालते हैं, लेकिन उसकी भी सबसे बड़ा रीजन है, वहाँ पर ऐ सिंकेज में आता है, गुवर्मेंट में आता है, इसलिए अटोमेटिक टेक्स पेमेंट हो जाता है, जो सेलरेड आदमी है, उसका भी सारा चीज अकाउंटेड है, इसलिए बहुत आदमी ये भी बोलते हैं, अपना सोशियल सेक्यूरिटी कुछ नहीं है, बहाँ पर आपका एडिक लेम है, बेंशन है, सब चीज देती है, जो कि वहाँ गुवर्मेंट के पास इतना बड़ा रेवेन्यू आता है, वो ये सब चीजे अपोर्ड कर पाती है, अपने इंडिया के अंदर क्या है, ये अपनी जो ये पेनलल एकोनोमी जो चलती है, जो कच्चे की इकोनोम है, इसलिए दोस्तों अब अपने और समय बेश्ट नहीं करेंगे, दोस्त रहिए मस रहिए और सांती की जीवन पाने के लिए अपने आधार को बैस के साथ लिंक करेंगे